हेलो मेंबर्स, देखो मैंने यहाँ पे पार्ट वन रख दिया है, नहीं देखा है जाके जरूर देखेगा। ओके, एंड सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, रिटेल इन्वेस्टर यहाँ पे कहाँ पे इन्वेस्ट कर सकते हैं। देखो मेंबर्स, आप सभी को पता है कि मार्केट यहाँ पे ऑल टाइम हाई बना रहे हैं, ठीक है, बैंक निफ्टी ने तो बना दिया है, ठीक है, निफ्टी अभी भी स्टिल यहाँ पे ऑल टाइम हाई के नजदीक है और शायद ये कल बना सकता है। क्यों बना सकता है? तो कि यहाँ पे रिटेल इन्फ्लेशन के डेटा आप देख सकते हैं यहाँ पे थोड़े से ईज होते हुए दिखाई दिए, जिसकी वजह से डाउ जोन्स यहाँ पे ऊपर जाता हुआ दिखाई दिया, समझ रहे हो। लेकिन एक रिटेल इन्वेस्टर का क्वेश्चन आता है कि सर डाउ जोन्स भले ऊपर जाए फर्क नहीं पड़ता, निफ्टी ऊपर जाए फर्क नहीं पड़ता, लेकिन हमारे स्टॉक नहीं हिलते हैं, समझ रहे हो। तो देखो मैंने आपको बहुत बार बोला है, लेकिन स्टिल हमारा वीडियोस बहुत कम लोग देखते हैं, लेकिन मैं आपको स्टिल बताना चाहूंगा कि आपको वो फोकस करना चाहिए। मैंने जो एच डी एफ सी बैंक के वीडियो में आपको जो बात बताई थी, ठीक है, फॉल क्यों करते हैं स्टॉक, समझो बात को। यहां पे जैसे ही आप, आपको ये फोकस करना है कि ये जो आपको स्टॉक्स फॉल करते हुए दिखाई दिए, कंपनी के मार्जिन में इंपैक्ट हुए हैं इन्फ्लेशन की वजह से, रिसेशन की वजह से, और आपको फोकस करना चाहिए जो मार्जिन में इंपैक्ट हुए इसकी वजह से स्टॉक फॉल करे। तो जैसे ही इन्फ्लेशन ईज होगा, ठीक है, रेट हाइक्स कम होंगे, जैसे कि मैं आपको बताना चाहूंगा यहां पे देखो आरबीआई रेट हाइक्स कम कर सकते हैं, उसके बाद ये होगा कि रेट हाइक्स ना के बराबर हो जाएंगे, शायद यहाँ पे रेट डिक्रीज भी हो सकता है। तो उस पे क्या होगा, तो क्या आपकी जो स्टॉक्स है, आपके जो रिटेल इन्वेस्टर के पास स्टॉक्स है, ठीक है, उनका प्रॉफिट बढ़ेगा, मार्जिन बढ़ेगा और स्टॉक्स ऊपर जाएंगे, ठीक है। तो आपके लिए ये न्यूज पॉजिटिव, गांठ बांध लो, जितना रोओगे ना, देखो रोने से कुछ होगा नहीं, बात समझो, ठीक है ना, कि सर मेरे स्टॉक नहीं मिलते, फलाने नहीं मिलते, आपको पॉजिटिव समझना चाहिए, समझ रहे हो। तो आपको ये फोकस करना है कि जैसे ही महंगाई कम हो रही है, ठीक है, रेट हाइक्स कम होंगे तो आपके स्टॉक्स बढ़ेंगे, मार्जिन बढ़ेगा, क्लियर। अब मुद्दे पे आ जाते हैं। चलो मान लो सर ये हमारे रिटेल निवेशक के लिए पॉजिटिव है, बहुत ही जल्द बैंकिंग स्टॉक्स क्रैश होंगे, फॉल होंगे और आपके स्टॉक्स ऊपर जाएंगे, एज सिंपल एज that, कोई बड़ा न्यूज नहीं है, समझ रहे हो। अब सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट रिटेल निवेशक के लिए, देखो मैंने यहां पे क्या लिखा था, रिटेल निवेशक के लिए बहुत पॉजिटिव न्यूज है, मजा आएगा। मजा क्या है, तो आपके स्टॉक्स ऊपर जाएंगे। सेकंड पॉजिटिव पॉइंट पता है क्या है, आपको पता है कौन सा स्टॉक में बाय करना है, जो स्टॉक्स मार्जिन की वजह से इंपैक्ट हुए हैं, इन्फ्लेशन की वजह से इंपैक्ट हुए, इसको पहले पकड़ो। जो बड़े प्लेयर्स का फेवरेट स्टॉक है उसको पहले पकड़ो, ठीक है। और पता है कौन सा मेरा फेवरेट स्टॉक है, बड़े प्लेयर्स का फेवरेट स्टॉक है, सबसे फेवरेट है यहाँ पे ट्राइडेंट। जी हाँ, मैं बस ट्राइडेंट को पकड़ो, ठीक है ना। ये स्टॉक भले आपको टाइम पास करता हुआ दिखाई दिया है, within a few months, within a few months यहां से फाड़ के रिटर्न देगा। किसी को बॉटम पकड़ना नहीं आता, लेकिन एसएमएफ जानता है मार्केट का बॉटम कहां पे है, स्टॉक का बॉटम कहां पे।
ओके, जैसे कि मैंने आपको आईआरसीटीसी में बोला था, आईआरसीटीसी से नीचे नहीं जाएगा, वो नीचे नहीं गया मतलब नहीं गया, आप सभी को पता है, ठीक है ना। भले बेकार रिजल्ट आए थे, आपको बताया था स्पेशल वीडियो बना के कि आईआरसीटीसी वहां से ऊपर जाएगा, बोला था कि नहीं बोला था, ठीक है। जहां पे टाइम स्पेंड करा था 1200 पे बिकवाया था आप लोगों को, नीचे के लेवल पे आपको खरीदवाया था आईआरसीटीसी यहां पे अप्रोक्सीमेटली जब ये रिजल्ट आए थे। ओके, तो ऑल इन ऑल समझो बात को, स्टॉक्स को पिक करना आना चाहिए, ठीक है। आप कोई भी स्टॉक पिक कर सकते हैं, आपकी फेवरेट स्टॉक पिक कर लो जो, जो मार्जिन की वजह से इंपैक्ट हुआ, जैसे कि एसआरएफ हो गया, अ, फिर यहाँ पे जो भी है, ठीक है, आपको जो भी नाम याद आते हैं, समझ रहे हो। मेरे जो फेवरेट है वो यहाँ पे ट्राइडेंट है, पॉलीप्लेक्स है, पॉलीप्लेक्स है, पॉलीप्लेक्स वाला स्टॉक है, एसआरएफ स्टॉक है, डिक्सन था, ठीक है, वैसा स्टॉक ऊपर जा सकते हैं, तो सबसे पहले वही पकड़ना। क्लियर? होप मेंबर्स आपके लिए मैंने थोड़ी सी पॉजिटिव न्यूज बोली है, और देखो मैं जो दिखता है वो बोलता हूं, और मेरे, मैंने क्लियर बोला था कि निफ्टी पंद्रह, पंद्रह से दो सौ से नीचे नहीं जाएगा, थोड़ा सा नीचे गया, ज्यादा नहीं, फिर वापस नया हाई बनाया, बनाया कि नहीं बनाया, ठीक है ना। तो एसएमएफ की एनालिसिस पॉजिटिव है, हम लोगों ने कभी नहीं बोला कि निफ्टी 12000 जाएगा। जो बंदे आपको कचरे बंदे बोल रहे थे कि भाई ये, उनको मतलब एनालिसिस का पता, मतलब क्या बोलो उनको ये भी नहीं पता है, समझ रहे हो। नेगेटिव नहीं लेना है मार्केट को। क्लियर? चलिए फटाफट मुद्दे पे आ जाते हैं। एफआई की सेलिंग है सर, मार्केट क्यों ऊपर गया है? देखो मार्केट में एक ही न्यूज है जो मैंने आपको पार्ट वन में बताई थी कि मार्केट में बड़े प्लेयर्स ने क्या किया होगा, कुछ स्टॉक्स को बेचे होंगे, प्रॉफिट बुकिंग की होगी रिजल्ट बेकार आने की वजह से, और निफ्टी बैंक निफ्टी के जो स्टॉक्स होते हैं स्पेशली बैंक निफ्टी, उसमें एंट्री की होगी, खरीदारी की होगी, एज सिंपल एज that, ठीक है ना। क्योंकि बहुत सारे ऐसे स्टॉक है जिसके रिजल्ट बेकार आ रहे, तो क्या ऊपर के लेवल से प्रॉफिट बुकिंग आएगी, नीचे टाइम स्पेंड करेगा, और 4-6 महीने के बाद जब स्टॉक से रिकवरी आएगी, इन्फ्लेशन के, अ, डेटा कम होंगे तो प्रॉफिट बढ़ेगा, तो तब जब रिकवरी आएगी तब नीचे के लेवल से स्टॉक को उठाएंगे वो लोग, ठीक है। इसी की वजह से ये प्रॉफिट बुकिंग आ रही है। निफ्टी, बैंक निफ्टी माफ कीजिएगा, सेंसेक्स नया हाई पे पहुंच चुका है, लेकिन जैसे कि बोला आपके स्टॉक्स जल्दी पहुंच जाएंगे। एलआईसी, अब देखो एलआईसी में मोतीलाल ओसवाल ने बोला कि 32% का लेग रूम है। अब हम लोगों ने अब तक की जो एलआईसी के प्रिडिक्शन है, मैंने आपको एक बात बताई थी कि मेरे लिए एलआईसी का बेस्ट, अ, जो एंट्री है, या आप बोल सकते हैं कि सेफ वैल्यू है, रीजनेबल वैल्यू है, वो 600 की है, रीजनेबल वैल्यू। जब ये स्टॉक 900 950 पे लिस्ट हुआ था, मैं तब की बात कर रहा हूँ, ठीक है। अब ये 600 पे सपोर्ट लिया था इसने, एग्जैक्टली जो मैंने लेवल बोला था वहां से ऊपर गया है, लेकिन बात समझो रिजल्ट के बाद इसने हाई सस्टेन नहीं किया है, ठीक है। तो अभी भी ये स्टॉक फेयर वैल्यू के आसपास ही है, ऐसा नहीं कि ये अंडर वैल्यूड है या ओवर वैल्यूड है, ठीक है। ये स्टॉक पता है कब ऊपर जाते हैं, जब ये स्टॉक अंडर वैल्यूड हो जाते हैं ना, इंश्योरेंस स्पेस कंपनी स्पेशली, ठीक है, तब ऊपर जाते हैं। तो जब तक ये अंडर वैल्यूड नहीं होता तब तक ये ऊपर नहीं जाएगा, यानी कि कम से कम 2 साल पकड़ लो मिनिमम।
रेट हाइक्स, जैसे कि मेंबर्स मैंने बताया था, रेट हाइक्स शायद ईज होते हुए आपको दिखाई दे सकते हैं। ये न्यूज़ पॉजिटिव है लेकिन बैंकिंग स्टॉक्स के लिए नेगेटिव है। सर बैंकिंग स्टॉक अभी गिरेंगे तो कि मेरी सबसे अभी इतनी जल्दी नहीं गिरेंगे, लेकिन जैसे ही रेट हाइक्स बंद हो जाएंगे और न्यूज़ में आना स्टार्ट हो जाएगा दो महीने के बाद कि भाई अब शायद यहाँ पे रेट डिक्रीज करने का टाइम आया है, तब गिरेंगे। ठीक है, आपको देखना है कि रेट हाइक्स बंद कब होते हैं। जब बंद हो गए आपको भी एग्जिट करने का ही सोचना है बैंकिंग स्टॉक से। एल एल टी आई ने माइंडट्री का मर्जर, देखो अब एक मैं रिटेल निवेशक की बात बताना चाहूंगा जो बहुत सारे रिटेल निवेशक करते हैं। मैं जब पहले मार्केट में था तभी यही कर रहा था। पता क्या करते हैं, आ, मैं नाम नहीं लूंगा लेकिन जस्ट मैं आपको समझा रहा हूं कि बहुत सारे करेंगे। क्या करते हैं कि सर कोई न्यूज़ आ गई, स्टॉक को ले लिया, ठीक है, L T I merger, Mindtree का मर्जर का न्यूज़ आ गई, स्टॉक दो तीन परसेंट गैप अप ओपन हुआ, हम लोगों ने ले लिया, ठीक है, अब हो गया स्टॉक क्रैश, क्या करें सर, क्वेश्चन आएगा ना। फिर करें, फिर सोचेंगे सर माइंडट्री तो लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा है, L T I long term के लिए अच्छा है, चलो होल्ड कर लेते हैं। फिर ये स्टॉक तीन हज़ार दो सौ पे आएगा, तब सोचेंगे वापस मैंने गलती तो नहीं की स्टॉक को होल्ड करके, समझ रहे हो। तो ये चीज कब होती है, जब ये स्टॉक में आप रॉन्ग टाइम पे एंट्री करते हैं न्यूज को देख के, ठीक है। आपको माइंड प्रिपेयर करना है कि आपने कौन से टाइम पे एंट्री की और क्यों एंट्री की है। अगर न्यूज को देख के एंट्री की है कि भाई स्टॉक को लॉन्ग टर्म के लिए यहां से रिटर्न अच्छी देगा, तो भाई क्यों ऊपर नहीं गया? अगर न्यूज के बेसिस पे ही एंट्री करनी थी तो क्यों ऊपर नहीं गया, क्यों आपको फंसाया, समझ रहे हो? तो आपने रॉन्ग एंट्री की है, गांठ बांध लेना। और न्यूज को बेसिस पे कोई पप्पा भी बोले तो भी एंट्री मत करना। आपको लगे कि भाई ये एंट्री करने का मौका है तो एंट्री करना, वरना नहीं करना। ओके, मेरे में भाई मैंने खुद की है, ठीक है, मैं आपको बेस्ट एग्जांपल बोलूंगा। मेरे पास जब मैं स्टार्टिंग में आया था ना, ठीक है, तब मेरे ये one of the favourite stock था एपिक्स फ्रोजन, ठीक है, स्टार्टिंग में था, मैंने छोटी छोटी बहुत गलतियां की, लेकिन जब मैं थोड़ा टाइम निकला मैंने एक बहुत बड़ी गलती की, वो थी एपिक्स में, ठीक है। लॉन्ग टर्म समझ के मैंने स्टॉक को निवेश किया था, वो भी 900 पे, और वो भी मैक्सिमम अमाउंट पे। कितना मैक्सिमम अमाउंट, जितना मेरा बैलेंस था, क्लियर। और मैंने 600 पे बाद में बेचा था और ये 200 पे आया था अप्रोक्सीमेटली। तो मैं भी गलती करता हूं, आप भी करते हैं। आपको क्या समझना है कि टॉप पे कभी भी फुल अमाउंट मत डालो कोई भी स्टॉक में, क्लियर। तो ये सभी गलती नहीं करनी, न्यूज को देख के एंट्री करना फर्स्ट गलती। सेकंड गलती, टॉप पे पूरा अमाउंट एक ही स्टॉक में डालना, चाहे अदानी हो चाहे कोई भी फलाना ढीमकाना स्टॉक हो। तो मेंबर्स ये सभी स्टॉक न्यूज की वजह से फोकस में रह सकते हैं। I hope आपको हमारे वीडियो समझ में रहे, पसंद आ रहे और आप गलती नहीं करेंगे, ठीक है। अगला पॉइंट आ जाता है सर, कुछ क्वेश्चन आंसर ले लेते हैं। रिटेल निवेशक के बहुत सारे माइंड में क्वेश्चन रहते हैं और उसको सॉल्व करना मेरा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। देखो एक क्वेश्चन आता है कि सर बीटीएसटी में चार्ज कितना लगता है, कैसे लिया जाता है बीटीएसटी, इंट्राडे या डिलीवरी? बीटीएसटी हमेशा डिलीवरी में ली जाती है, ठीक है, इंट्राडे यानी कि क्या, तीन बज के पंद्रह मिनट या तीन बज के बीस मिनट पे आपकी पोजीशन बंद हो जाती है, कैंसिल हो जाती है, स्क्वायर ऑफ हो जाती है। ठीक है, अगर तीन पंद्रह को आप अपने आप स्क्वायर ऑफ करते हैं तो चार्जेस स्क्वायर ऑफ के नहीं लगते, लेकिन अगर स्क्वायर ऑफ आपका ब्रोकर करता है जैसे कि जीरोधा, अपस्टॉक्स, एंजल, ठीक है, तो फिर वो चार्जेस लेता है। तो इससे बेटर आप अपनी पोजीशन खुद स्क्वायर ऑफ कर लो, इंट्राडे है तो। अगर आपको बीटीएसटी करना है तो डिलीवरी में लेना है। ठीक है सर, डिलीवरी में कितने चार्ज होते हैं बीटीएसटी के? भाई डिलीवरी में जो नॉर्मल चार्ज होते हैं, समझ रहे हो। मान लो आपने आज लिया कल बेचा जीरोधा में तो बीस रुपए लगेंगे, उसके पे जो टैक्सेस वैक्सेस होता है वो अलग। ठीक है, अगर आपने दो तीन दिन होल्ड किया, ठीक है, तो वो एक पोजिशनल हो गया आपका, बीटीएसटी नहीं हुआ, पोजिशनल हो गया, तो फिर चार्जेस जनरली नहीं लगते। ठीक है, तो बीटीएसटी में चार्जेस कितने लगते हैं? शॉर्ट एंड स्वीट में जितने इंट्राडे में लगते हैं, as simple as that. Specially मैं बात करूं डिस्काउंट ब्रोकरेज फर्म की, एंजल, जीरोधा, अपस्टॉक्स वैसे वाली, समझ गए। तो ये आपका मैंने आंसर यहां पे दे दिया है। सेकंड क्वेश्चन है कि सर KYSTONE IPO कैसा है? देखो कीस्टोन स्ट्रॉन्ग IPO है, ठीक है, आ, मेरे लिए पॉजिटिव है, लेकिन मैंने ग्रे मार्केट का डेटा मैंने चेक किया और डेटा मुझे मिले नहीं है अपडेटेड। ठीक है, आ, अगर ग्रे मार्केट पॉजिटिव होता है मिनिमम बीस परसेंट तीस परसेंट तो मैं यस बोलूंगा, बाकी मैं वेट एंड वॉच बोल दूंगा अभी के लिए, और वेट करना चाहिए आपको। ठीक है, मेरी सबसे कंपनी पॉजिटिव है, आपको रिटर्न देके जा सकती है, लेकिन स्टिल ग्रे मार्केट का वेट करेंगे। सर रामरत सर टाटा स्टील ऊपर जाएगा कि नहीं? तो भाई जाने के चांसेस है थोड़े बहुत, ठीक है, आप होल्ड कर सकते हैं लॉन्ग टर्म के लिए, लेकिन शॉर्ट टर्म में कोई चांसेस नहीं है। थोड़ा टाइम पास करेगा शॉर्ट टर्म में, लेकिन इतने ज्यादा नहीं है। सर रामरत्ना वायर अभी लेना चाहिए क्या? देखो रामरत्ना अगर आपने लेके रखा है तो ठीक है, लेकिन अभी रामरत्ना की जगह मैं आपको बोलूंगा कि रामा स्टील ट्यूब्स जो हम लोगों ने यस्टरडे डिस्कस किया था, ठीक है, वो ट्राई कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि इसमें नोमुरा ने एंट्री की है, जैसे कि बीएलएस में हुआ था, ठीक है ना। हाँ थोड़ा वॉलेटाइल होगा, थोड़ा टाइम स्पेंड करेगा, लेकिन फ्यूचर अगर सामने फ्यूचर दिखता है तो फिर क्यों ट्राई ना करे, समझ रहे हो? ओके, मेरे हिसाब से ये बंदे जा सकते हैं ऊपर। तो अगर एक दो परसेंट की डीप आ गई तो पैनिक मत करना, आपको फिक्स स्टॉप लॉस रखने हैं। अगर आपको 160 दूर लगता है तो 165 का रख दीजिए, ठीक है, 165 भी खराब नहीं है, वो वो 165 टच करेगा तो 160 भी, भी आ जाएगा, ठीक है, लेकिन चांसेस नहीं है कि 165 को ब्रेक करे, तो वो ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। बाकी स्टील अगर रामा स्टील ट्यूब्स पूछ रहे हैं तो मैं आपको बता देता हूँ, माफ कीजिएगा, रामरत्ना वायर्स, ठीक है, आपने क्वेश्चन पूछा था रामरत्ना वायर्स में, सर अभी रामरत्ना वायर्स में एंट्री करनी चाहिए? नहीं, अभी वेट कर लो। पैटर्न थोड़ी वीक स्टार्ट हो चुकी है, पैटर्न जो पहले स्ट्रॉन्ग थी वो वीक स्टार्ट हो चुकी है। स्टॉक का सपोर्ट 175 पे है, सपोर्ट पे ही है, वेट करेंगे, अभी कोई जल्दबाजी के अंदर एंट्री नहीं, थोड़ा वेट एंड वॉच ही करेंगे। स्टॉक जैसे ही अगर आपको एंट्री करनी है, मैं आपको बोलूंगा कि 210 अगर ये ब्रेक होता है तो फिर एंट्री कर सकते हैं फॉर 200 स्टॉप लॉस एंड यहाँ पे 220, 240, 260 तक के टारगेट अगर है तो होल्ड, लेकिन वेट एंड वॉच।
ठीक है। फिर BCG, सर BCG में क्या हो सकता है, ये क्वेश्चन पूछा था। और देखो किसी ने आ, मुझे पर्सनली भी पिंग किया था, सर ये आंसर बता देना। तो ट्राइडेंट का तो मैंने बता दिया कि ट्राइडेंट आपको लेना चाहिए, ठीक है। ट्राइडेंट भी पूछा था किसी व्हाट्सएप मेंबर्स ने, वो आपको अभी लेना चाहिए। एंड BCG, देखो BCG एक साइडवेज स्टॉक है, ठीक है। देखो BCG में आपको पैनिक नहीं करना चाहिए, रिजल्ट पॉजिटिव साइड पे है, मेरे हिसाब से ये रिटर्न अच्छे देखे जा सकता है। ये एक बॉटम बॉटम आउट स्टॉक ही है, अगर आपको स्टिल बॉटम आउट वाले कोई स्टॉक चाहिए पैनी स्टॉक में, कोई रिटेल इन्वेस्टर, ठीक है, रिस्की वाले, रिस्की वाले तो यहाँ पे BCG में ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि रिजल्ट स्ट्रॉन्ग साइड पे है। आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन 30% है, पेनी स्टॉक जो प्रॉफिट दे रहा है, ऐसा कोई पेनी स्टॉक नहीं जो प्रॉफिट दे रहा है, गांठ बांध लेना, और वो भी कर्जा फ्री कंपनी, ठीक है ना। तो BCG में क्या प्रॉब्लम है, मतलब मैं कौन सा वर्ड यूज करूं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, होल्ड कर सकते हैं। ये जो BCG ने बोनस वाला इश्यूज किया था ना, इसी की वजह से बस ये पैनिक कर रहा है और कुछ नहीं, ठीक है। होल्ड कर सकते हैं अगर किसी के पास है, हाँ एवरेज करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं स्मॉल अमाउंट में। अल्गो सर, अल्गो की अपडेट है क्या कुछ? देखो हमारा अल्गो पहले भी स्टार्ट था, पहले स्टॉक्स में हम लोग ट्राई कर रहे थे, निफ्टी नहीं था, हम लोगों ने अभी निफ्टी में बहुत वर्क किया है, ठीक है। अल्गो में भी निफ्टी में टेस्टिंग चल रही है, आप ये समझो, ओके। सिर्फ स्टॉप लॉस एंड टारगेट हम लोगों ने ट्राई किया, वो सेटअप नहीं हुआ है, ठीक है। अभी हम लोग अल्गो में क्या करें, मैन्युअली टारगेट सेट कर रहे हैं। अभी कॉल अपने आप ले लेता है, मैन्युअली टारगेट सेट करें हम लोग। अगर ये प्रॉपर हो जाता है, मार्केट की पूरी अप्स एंड डाउन्स में एक एवरेज रिटर्न मिल जाता है, बाद में हम लोग आपको प्रोवाइड कर देंगे सिर्फ निफ्टी का अल्गो, ठीक है। तो क्या है कि आपको चार्जेस भी एक्स्ट्रा नहीं लगेंगे और पूरे दिन में एक ट्रेड होगा, profitable non profitable, mostly profitable होते हैं, लेकिन स्टिल लेकिन स्टिल एक ही ट्रेड होगा, ठीक है। मोस्टली प्रॉफिटेबल होते हैं लेकिन एक ही होते हैं, क्लियर। तो मैं बस most of the query sort out कर दिया, फिर कोई क्वेरी रह जाती है कमेंट कीजिएगा, एंड टेलीग्राम में नहीं है जाके जुड़ेगा। और व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करना है तो मैंने तीन महीने के लिए पांच महीने के लिए कुछ ऑफर्स रखे हैं, छोटा सा डिस्काउंट है। और देखो गांठ बांध लो कि इतनी सर, इतनी सस्ती सर्विस कोई मार्केट में नहीं था, आप किसी को भी देख लो, ठीक है ना। जो जिसके वन मिलियन व्यूज आते हैं, ठीक है, जो कोर्सेस दस हजार पंद्रह हजार में बेच रहा है, ठीक है, जो बंदा दस हजार पंद्रह हजार में कोर्सेस बेच रहा है, उनके अगर पेड ग्रुप भी आप ज्वाइन करते तो भी आपको यहाँ पे प्रॉफिट नहीं होता है, क्लियर। और मैं भी देखो, मैं भी ये, मैं अलग ही बंदा हूँ, मैं पूरा टेस्टिंग कर लेता हूँ कि मार्केट में कौन बंदा है, किसकी किसकी सर्विस अच्छी है, कौन क्या प्रोवाइड कर रहा है, तो मुझे भी पता रहेगा ना कि मैं क्या प्रोवाइड कर रहा हूँ। तो मैं गांठ बांध के बोल सकता हूँ, छाती ठोक के बोल सकता हूँ, मेरे कॉल्स की जो एक्यूरेसी थी मार्केट में बहुत कम लोगों की है। प्लस मैं आपको एंट्री एग्जिट बताता हूँ। सेकेंड पॉइंट, इतनी सस्ती सर्विस भी कोई नहीं देता, ठीक है। मैं प्राइस हाइक भी नहीं कर रहा हूँ अभी के लिए, तो समझ रहे हो, उल्टा डिस्काउंट प्रोवाइड कर रहा हूँ, क्लियर। इन्फ्लेशन तो मुझे भी नट रहा है ना, लेकिन स्टिल मैं आपको देख रहा हूं, आपके लिए देख रहा हूं मैं, समझ रहे हो बात को। तो फोकस कीजिएगा, अच्छी सर्विस है, I am sure आपको पसंद आएगी, क्लियर। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।